दो राज्यों में नए राज्यपालों की नियुक्ति। तो दोस्तों भारत के दो राज्यों में नए गवर्नर की नियुक्ति हो गई है और यह जो है माननीय राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने महाराष्ट्र और झारखंड में नए राज्यपालों की नियुक्ति प्रदान की है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो दो गवर्नर बने हैं वह बने हैं यानी नए बनाए गए हैं महाराष्ट्र और झारखंड राज्य के लिए। तो यहाँ पर सारी जानकारी को हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन बने हैं और इनके बारे में और कुछ एडिशनल डिटेल्स जो होगा वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊँगा। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं महाराष्ट्र का। तो महाराष्ट्र का बात करते हैं तो रमेश बैस को महाराष्ट्र का नया राज्यपाल बनाया गया। इनकी नियुक्ति भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा की गई। तो दोस्तों महाराष्ट्र के अभी जो नए राज्यपाल की नियुक्ति हुई है वह हुई है रमेश बैस के रूप में। तो वर्तमान में यानी, यानी कि करंट में अगर आप लोगों को पूछा जाए कि करंट गवर्नर कौन है महाराष्ट्र के, तो वह है रमेश बैस और इनकी नियुक्ति जो हुई है राष्ट्रपति के द्वारा की गई है। रमेश बैस महाराष्ट्र के पूर्व राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी का स्थान लेंगे। तो ये जो है रमेश बैस अभी जो बन गए हैं नए, वह इससे पहले जो राज्यपाल थे भगत सिंह कोश्यारी, तो इन्हीं का स्थान लेंगे जो महाराष्ट्र के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि रमेश बैस जो है नए गवर्नर बनाए गए हैं महाराष्ट्र का और ये जो है पूर्व गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी का स्थान लेंगे। रमेश बैस महाराष्ट्र के तेईसवें राज्यपाल बने। तो ये हैं ट्वेंटी थर्ड नंबर के गवर्नर बन गए हैं रमेश बैस महाराष्ट्र के। इससे पहले जो है बाईस राज्यपाल रह चुके हैं महाराष्ट्र में, तो अभी तेईसवें नंबर के जो है वो रमेश बैस बन गए हैं। रमेश बैस इससे पहले झारखंड के राज्यपाल रह चुके हैं। तो ये भी आप लोगों को जानकारी का ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है कि जो रमेश बैस अभी जो वर्तमान में बने हैं महाराष्ट्र के राज्यपाल, वह इससे पहले जो है झारखंड राज्य के राज्यपाल भी रह चुके हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अब यहाँ पे एक चीज़ और सामने आ जाती है कि जब महाराष्ट्र का नए राज्यपाल बने रमेश बैस और ये झारखंड के राज्यपाल रह चुके हैं, तो इसका मतलब है कि झारखंड में तो गवर्नर का सीट खाली हो गया है। तो यहाँ पर भी एक नए गवर्नर यानी नए राज्यपाल की नियुक्ति हो गई है। तो अब हम लोग बात करते हैं झारखंड में जो नए गवर्नर कौन बने हैं। तो आइए तो झारखंड में देखते हैं। माननीय राष्ट्रपति के द्वारा झारखंड के नए राज्यपाल के रूप में सी पी राधाकृष्णन की नियुक्ति की गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि जो है झारखंड के नए गवर्नर जो बने हैं वह है सी पी राधाकृष्णन। तो ये आप लोगों को याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, करंट अफेयर्स भी है तो आप लोगों को ध्यान रखना है। सी पी राधाकृष्णन पूर्व राज्यपाल रमेश बैस का स्थान लेंगे। अभी मैंने बताया कि जो है रमेश बैस महाराष्ट्र के नए राज्यपाल बन गए हैं, तो पूर्व राज्यपाल जो रमेश बैस थे झारखंड के, उन्हीं का स्थान लेंगे ये सी पी राधाकृष्णन। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है, सी पी राधाकृष्णन जो है झारखंड के नए राज्यपाल बन गए हैं। रमेश बैस की नियुक्ति वर्तमान में महाराष्ट्र के नए राज्यपाल के रूप में की गई है। तो देखिए अभी मैंने बताया कि जो है महाराष्ट्र के नए राज्यपाल बन गए हैं रमेश बैस, तो उन्हीं का स्थान में अभी कौन बन गए हैं, सी पी राधाकृष्णन जो झारखंड के बन गए हैं। सी पी राधाकृष्णन झारखंड के दसवें राज्यपाल होंगे। तो ये भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट होगा, झारखंड के एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो झारखंड के जो है ग्यारहवें राज्यपाल कौन बन गए हैं, तो झारखंड के ग्यारहवें राज्यपाल जो बने हैं वह है सी पी राधाकृष्णन। तो ये इंपॉर्टेंट है। इससे पहले जो है रमेश बैस थे, रमेश बैस थे जो कि टेंथ नंबर के राज्यपाल थे।
झारखंड में राज्यपाल के रूप में रमेश बैस का कार्यकाल लगभग 19 महीने का रहा। तो ये लगभग 19 महीना का नाइनटीन्थ मंथ का कार्यकाल रहा था रमेश बैस का। अब तो ये रमेश बैस चले गए हैं महाराष्ट्र, तो ये याद रखेंगे। अब बात करते हैं कि सी पी राधाकृष्णन कौन है, थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। तो सी पी राधाकृष्णन के बारे में देख लेते हैं। तो सी पी राधाकृष्णन का जन्म जो हुआ था 20 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को तिरुपुर मद्रास, जो कि अब चेन्नई कहा जाता है, तमिलनाडु में हुआ था। तो इनका जन्म तिरुपुर मद्रास तमिलनाडु में हुआ है, जो है 20 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को। आरएसएस और जनसंघ से जुड़े सी पी राधाकृष्णन दो बार कोयम्बटूर से लोकसभा के लिए चुने गए हैं। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये कोयम्बटूर से लोकसभा भी चुने जा चुके हैं, जो कि आरएसएस और जनसंघ से भी जुड़े हुए आदमी हैं, ये नेता हैं सी पी राधाकृष्णन। तमिलनाडु भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं। तो ये जो है सी पी राधाकृष्णन, वे तमिलनाडु भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं। एक चीज़ और यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, वो क्या है, तो पहली बार किसी राज्य के राज्यपाल बनाए गए हैं। ये ही है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि सी पी राधाकृष्णन जो हैं उनको पहली बार किसी राज्य के राज्यपाल बनाए गए हैं, और वो अभी कहाँ के बने हैं, तो वो भी बने हैं झारखंड राज्य के नए राज्यपाल। तो ये इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों को इतनी सारी जानकारी को ध्यान रखना है, जो कि राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा महाराष्ट्र और झारखंड में नए गवर्नर्स की नियुक्ति हो गई है। तो जो मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप लोग ध्यान रखेंगे।